Hi guys, good morning, this है शक्ति फ्रॉम कंसेप्चुअल। तो गाइज मैं अपना फर्स्ट ट्रेड ले चुका हूँ। थर्टी फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड की कॉल मैंने लॉन्ग की है फाइव सिक्सटी फोर के भाव पे, और अभी का रेट कहीं ना कहीं वहीं पे चल रहा है, हज़ार पंद्रह सौ रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। कुछ देर पहले अभी मुझे नुकसान भी दिखा रहा था ये लगभग दो तीन हज़ार रुपये का। पर गाइज ये चलता रहेगा मार्केट में, पर हमें Risk and Reward में ही खेलना है। यहाँ पे Risk जो है सिर्फ और सिर्फ 110 115 पॉइंट का लेके चल रहा हूँ, पर उसके अगेंस्ट Reward जो है मेरा वो होगा 180 पॉइंट्स का। तो देखते हैं गाइज ट्रेड किस तरफ जाता है, पर बिल्कुल डिसिप्लिन के साथ काम करना है। एक बार फिर से मार्केट जो है वॉलेटाइल रह सकती है, जैसे कि हम काफ़ी दिनों से देख रहे हैं, बहुत बड़ी रेंज बन रही है bank nifty के अंदर, और वही एक ट्रेडर को चाहिए भी होती है, बड़ी रेंज बनेगी तो बड़े पॉइंट्स निकलेंगे। तो देखते हैं आज कितने पॉइंट्स निकलते हैं मार्केट में। तो गाइज जो हमने ट्रेड लिया है फिलहाल हमारे अगेंस्ट ज़्यादा हुआ नजर आ रहा है। चौंतीस सात सौ की कॉल अभी ट्रेड कर रही है 540 के आसपास। हालांकि सिर्फ और सिर्फ 20-25 पॉइंट हम नीचे हैं जहां पे हमने एंट्री की है, पर 225 क्वांटिटी है, इसलिए उसमें नुकसान जो है छः सात हज़ार रुपये के आसपास नज़र आ रहा है। पर इस नुकसान को बड़े नहीं होने देंगे, जैसे ही हमारा ट्रेड प्रॉफिट में आएगा वैसे वैसे ट्रेलिंग करना शुरू कर देंगे धीरे धीरे, और नुकसान को कम से कम ही रखना है, छोटा Risk लेके चलना है, बड़ा Reward. तो गाइज़ अभी हमारा नुकसान बढ़ चुका है, बारह तेरह हज़ार रुपये के आसपास का मुझे नुकसान हो रहा है, और अगर जो मेरा स्टॉप लॉस है वो हिट हो जाता है तो मुझे यहाँ पे बीस पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास का नुकसान हो जाएगा, और उसके बाद आगे मैं ट्रेड भी नहीं कर पाऊंगा क्योंकि दिन की मेरी लिमिट ही इतनी होती है, मेरे को पच्चीस हज़ार से ऊपर का नुकसान नहीं कराना। तो गाइज़ इसने अभी हमें प्रॉफिट दिखाना शुरू कर दिया, भाव हो चुका है पाँच सौ साठ पैंसठ, वहीं पे कहीं ना कहीं जहाँ पे हमने एंटर किया था। तो ठीक है, जैसे जैसे हमें प्रॉफिट होने लगेगा वैसे वैसे हमें ट्रेलिंग भी करनी है ताकि हमारा स्टॉप लॉस नीचे से ऊपर आ जाए, Risk हमारा थोड़ा कम हो जाए मार्केट में। और गाइज अभी तक का अगर मैं लो देखूं इसने कितना लगाया है तो वो लगाया है फोर सेवेंटी सेवन का। तो let's see यहाँ से मार्केट पलटती है, bank nifty ऊपर जाता है, और ऊपर जाता है अगर bank nifty तो मेरे टारगेट जो है वो भी काफ़ी बड़े हैं। 180 पॉइंट्स का मेरा टारगेट है। अगर टारगेट अचीव होता है तो वहाँ पे मैं आधी क्वांटिटी एग्जिट करूँगा, 125 क्वांटिटी एग्जिट कर लूँगा, रिमेनिंग क्वांटिटी होल्ड करूँगा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ। तो अभी गाइस प्राइस बढ़ चुका है, 580 के आसपास ट्रेड कर रहा है, 585। आ, देखते हैं अभी कुछ देर और वेट तो हमें यहाँ पे करना ही पड़ेगा। तो गाइस एक बार फिर से हम नुकसान में आ चुके हैं। इसने अभी हमें प्रॉफिट दिखाया लगभग 8000 के आसपास का, और पाँच सौ पचानवे था शायद रेट जहाँ से होके अभी ये वापस नीचे आ गया, पाँच सौ तीस पैंतीस पे ट्रेड कर रहा है। तो गाइस मैं ज़्यादा बड़ा नुकसान नहीं लूँगा यहाँ पे, सात आठ हज़ार का यहाँ तो यहीं पे एग्जिट कर सकता हूँ, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा नौ दस हज़ार रुपये का नुकसान लेके मुझे यहाँ पे एग्जिट कर जाना चाहिए, क्योंकि मार्केट हमारे हिसाब से चलती हुई नज़र नहीं आ रही है। एक बार हमें प्रॉफिट दिखाने के बाद अभी वापस नीचे आने की कोशिश कर रहा है, तो मैं बड़ा नुकसान नहीं लेना चाहूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा आठ नौ हज़ार रुपये का नुकसान।
तो गाइज मैं एग्जिट कर चुका हूँ अपनी पोजीशन से। हालांकि इसने अभी तक हमारा जो इनिशियल स्टॉप लॉस था 110 पॉइंट का वो नहीं लिया, 458 का लो लगाया है। पर फिर भी गाइज मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो चुका है। हालांकि मैं यहाँ पे बड़ा नुकसान नहीं लेना चाहता था, मैं सोच रहा था कि आठ नौ हज़ार रुपये का नुकसान लेके ही एग्जिट कर जाऊँ, पर जब तक मैं सौदा लगाता एग्जिट करता अपनी पोजीशन से, मुझे नुकसान हो गया ग्यारह हज़ार तीन सौ का, जो कि अगेन बड़ा नुकसान नहीं है। फिर से मैं अगर मार्केट में एंट्री करूँ, हो सकता है कि नुकसान रिकवर हो जाए, हो सकता है कि नुकसान यहाँ से बढ़ जाए। देखिए गाइज, दोबारा अगर मौका मिलेगा फिर से मैं इसी डिसिप्लिन के साथ काम कर सकता हूँ, जहाँ पे छोटा सा Risk होगा, बड़ा Reward होगा। हमारे हिसाब से मार्केट चली तो हमें वहाँ पे ज़्यादा पैसे बनाने को मिल जाएंगे, हमारे हिसाब से मार्केट नहीं चली तो ये नुकसान इससे थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो नुकसान हमेशा छोटा लेना है, प्रॉफिट बड़ा, प्रॉफिट बड़ा लेते रहोगे तो मार्केट में छोटे छोटे नुकसान जो है वो रिकवर होते जाएंगे। तो गाइस मैं देखता हूँ दोबारा से मुझे कोई मौका मिलता है तो मैं फिर से एंट्री करूँगा और आप लोगों को ज़रूर अपडेट करूँगा। गाइज आधा पौना घंटा और बीत चुका है, मुझे अभी तक चार्ट पर कोई भी सिग्नल नहीं मिला, मैं एंट्री नहीं कर पाया। तो मैं नेसेसरली डे को स्ट्रेच नहीं करना चाहता और मैं ट्रेडिंग को यहीं ख़त्म करूँगा आज की। पर गाइज सभी नए ट्रेडर्स के लिए मैसेज है, अगर नुकसान हो जाए तो उसको रिकवर करने के चक्कर में अगला ट्रेड फिर उसके बाद वाला ट्रेड बिना किसी चार्ट पे सिग्नल के मत लो। रिकवरी के बारे में मत सोचो, जो भी ट्रेड नेक्स्ट होगा वो फ्रेश होगा, फ्रेश सिग्नल होगा, फ्रेश ट्रेड होगा, उसका पिछले ट्रेड से कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपको Risk and Reward मेंटेन करते हुए अगला ट्रेड लेना है। और दिन के अगर नुकसान की लिमिट खत्म हो जाए तो आगे उसके बाद ट्रेडिंग ही नहीं करनी, और ज़बरदस्ती मार्केट में तो बिल्कुल भी नहीं उतरना। चलिए गाइस ठीक है, bye bye, take care of yourself.